manglik dosh एक ऐसी टर्म है जो बहुत ज़्यादा नेगेटिवली फैलाई जाती है, स्पेशली एस्ट्रोलॉजर्स के थ्रू। देखिए, बहुत से लोग जिनमें ये manglik dosh होता है, पूरी उम्र यही सोचते रह जाते हैं कि मेरे अंदर तो manglik dosh है। तो इसके बारे में कई मिथ्स मैं ब्रेक करना चाहता हूं। स्पेशली मैं ये समझाना चाहता हूं कि किन किन कंडीशंस में manglik dosh वैलिड ही नहीं रहता आपकी लाइफ में, यानी कि कब कब ये manglik dosh खत्म हो जाता है, चाहे वो बन भी रहा हो। तो हम ऐसे योग डिस्कस करेंगे जो आप अपनी कुंडली में खुद ही चेक कर सकते हैं घर बैठे बैठे, और ये देख सकते हैं कि जो मेरी कुंडली में manglik dosh बोला गया है या फिर बन रहा है वो वैलिड है भी या नहीं है, कहीं उसकी सिग्निफिकेंस खत्म तो नहीं हो रही। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम ये समझते हैं कि manglik dosh होता क्या है। देखिए, जब भी आपकी कुंडली में मंगल इन घरों में बैठा हो, यानी कि फर्स्ट हाउस में बैठा है, फोर्थ हाउस में बैठा है, सेवेंथ हाउस में बैठा है, एट्थ हाउस में बैठा है या 12th house में बैठा है, जब इन हाउसेस में मंगल बैठा होगा तो ये बोला जाता है कि आपकी कुंडली में manglik dosh है। अब हम ये डिस्कस करेंगे कि कब कब ये manglik dosh कैंसिल हो जाता है या फिर कब कब इसकी इतनी ज्यादा स्ट्रॉन्ग पोजीशन नहीं रहती, तो अल्टीमेटली जो manglik dosh के परिणाम होते हैं, नेगेटिव इफेक्ट्स होते हैं, वो आपको नहीं मिलते लाइफ के अंदर। तो आइए शुरू करते हैं अपनी इस वीडियो को। manglik dosh आपकी कुंडली में कब कैंसिल हो जाता है? जब मंगल आपकी कुंडली के अंदर योग कारक प्लैनेट हो। देखिए, योग कारक प्लैनेट वो होते हैं जो एक साथ केंद्रास और त्रिकोण हाउसेस को आपकी कुंडली में रूल कर रहे हो। फॉर एग्जाम्पल, कोई भी प्लैनेट जो इन चारों में से एक घर को, यानी कि 1, 4, 7 एंड 10 और 5 एंड 9, जिनको हम त्रिकोण भी बोलते हैं, 1, 5 एंड 9, इनको रूल कर रहा हो और साइमल्टेनियसली इनमें से किसी भी एक घर को रूल कर रहा हो, उस प्लैनेट को हम योग कारक बोलते हैं। तो दो केसेस में, एक तो हो गई कर्क राशि। अगर कर्क आपका लगन हो गया, यानी कि 4 नंबर आपका लगन है, तो देखिए मार्स एक तो ये कंट्रोल कर रहा है फिफ्थ हाउस, यहाँ पे 8 नंबर लिखा हुआ है, और मार्स आपका 10th house भी कंट्रोल कर रहा है, यानी कि इस कुंडली के अंदर मंगल योग कारक प्लैनेट हो गया। जब भी मंगल योग कारक प्लैनेट होगा, चाहे आपके फर्स्ट हाउस में बैठ जाए, चाहे यहां बैठ जाए, यहां बैठ जाए, 12th में बैठ जाए, कहीं भी बैठ जाए, मंगल दोष इतना वैलिड नहीं रहता, क्योंकि इस टाइम पे मंगल आपको अच्छे प्रभाव ही देता है। और दूसरी पोजीशन जो कि आ गई लियो यानी कि सिंह राशि के लिए, कि 5 एफ पड़ा, 6 7 8, तो एक तो मंगल यहां का लॉर्ड हो गया, 9 10 11 12 1, और एक यहां का लॉर्ड हो गया, यानी कि फोर्थ हाउस और नाइन्थ हाउस का, यानी कि केंद्रा का भी लॉर्ड हो गया, त्रिकोण का भी लॉर्ड हो गया। इस केस में मंगल जहां भी बैठा हो, आपके ऊपर manglik dosh इतना ज्यादा नहीं लगता, क्योंकि मंगल अब आपको अच्छे रिजल्ट्स देगा, वो योग कारक बन गया आपकी कुंडली के अंदर। अब अपनी दूसरी पोजीशन की तरफ चलते हैं। देखिए, manglik dosh आपकी कुंडली में तब नहीं बनेगा अगर आपकी कुंडली में मंगल जो है वो अस्त हो जाए। अस्त होने का मतलब क्या है? मंगल सूर्य के साथ क्लोज कंजंक्शन में बैठा है। मंगल कहीं भी बैठा हो, सपोज मंगल फर्स्ट हाउस में ही बैठा है, साथ में सूर्य भी बैठ गया और दोनों में डिग्री, जैसे फॉर एग्जाम्पल 9 डिग्री है 12 डिग्री, दोनों में 3 डिग्री का ही फर्क है, 1 से लेकर 3 डिग्री का ही फर्क है। इस केस में हम मंगल को अस्त मानेंगे। अब मंगल का जो manglik dosh है उसका इतना ज्यादा स्ट्रेंथ रहती ही नहीं है, बहुत कम हो जाती है स्ट्रेंथ, तो आपको manglik dosh से डरने की जरूरत नहीं है। एक और केस जिसमें manglik dosh आपका बहुत ज्यादा कम हो जाता है लाइफ में, वो है अगर मंगल की जो डिग्रीज है वो या तो 0, 1, 2 ऐसी छोटी डिग्रीज है, या फिर 29, 28, 30 ऐसी डिग्रीज है। जैसे कि मंगल कहीं भी बैठा हो, सपोज मंगल 7th house में बैठा है और इसकी डिग्री 2 डिग्री आ गई, तो ये manglik dosh इतना वैलिड नहीं होगा। 28.5 डिग्री आ गई, इस केस में भी manglik dosh इतना ज्यादा स्ट्रेंथ नहीं होगी manglik dosh की, तो आपको इतना भी डरने की जरूरत नहीं है manglik dosh से। अब चलते हैं अपनी फोर्थ प्लेसमेंट की तरफ। देखिए, manglik dosh कब बनता है? अगर आपका मंगल इन इन पोजीशंस पे बैठा हो आपकी कुंडली के अंदर, बट अगर इन केसेस में मंगल स्वराशि में बैठा हो, यानी कि अपनी राशियों में बैठा हो, 1 या 8 नंबर में बैठा हो, या फिर उच्च का होके बैठा हो, 10 नंबर में बैठा हो। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मंगल बैठा है और यहाँ पे 10 नंबर लिखा है, कैप्रिकॉर्न में बैठा तो मंगल उच्च का हो गया। इस केस में मंगल आपको इतने नेगेटिव रिजल्ट्स नहीं देगा। यहां बैठा है और अपनी राशि में बैठ गया 8 नंबर में या 1 नंबर में बैठ गया, इन केसेस में भी अगर अपनी राशियों में 1 और 8 नंबर में या उच्च का होके बैठ जाए तो manglik dosh आपको नेगेटिवली प्रभाव इतना नहीं करता, आपको इतना डरने की जरूरत नहीं है। अपनी पांचवी प्लेसमेंट की तरफ चलते हैं। देखिए, manglik dosh कब नहीं बनेगा? देखिए, जब भी मंगल यहां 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 पे या फिर यहां पे बैठता है फर्स्ट, फोर्थ, सेवन्थ, एट्थ and 12th में, तो manglik dosh बनता है। अगर सेवेंथ लॉर्ड आपका, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे सेवेंथ लॉर्ड वीनस हो गया, वीनस सेवेंथ हाउस में ही बैठ जाए या वीनस फर्स्ट हाउस में बैठ जाए, यानी कि सेवेंथ लॉर्ड जो भी है, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे 9 होता तो सेवेंथ लॉर्ड हो गया गुरु, तो गुरु यहाँ बैठ गया या गुरु यहाँ बैठ गया। इस केस में भी अगर manglik dosh बन भी रहा है उसकी एनर्जी इतनी ज्यादा स्ट्रांग नहीं होगी, यानी कि नेगेटिव इफेक्ट्स आपको manglik dosh के इतने नहीं मिलेंगे लाइफ में। छठा रीजन जब manglik dosh आपकी कुंडली में नहीं बनता वो ये है, अगर मंगल इनमें से कहीं भी बैठा हो, फॉर एग्जाम्पल मंगल यहां बैठा है और गुरु यानी कि जुपिटर या तो इसके साथ बैठ जाए या गुरु इसको सातवीं दृष्टि से ऐसे देख रहा हो, तो जब भी मंगल गुरु के साथ कंजंक्ट होगा या गुरु सातवीं दृष्टि से मंगल को देख रहा होगा, manglik dosh के नेगेटिव इफेक्ट्स आपकी लाइफ में इतने नहीं होते। सातवां रीजन, जब manglik dosh इतना स्ट्रांग नहीं होता आपकी लाइफ में, वो तब होता है अगर मंगल यहाँ पे कहीं पे भी बैठा हो, manglik dosh बना रहा हो और इसके साथ ऐसा प्लेनेट बैठ जाए जो कि उच्च का होकर बैठा है। फॉर एग्जाम्पल मरकरी बैठा हो और यहाँ पे 6 नंबर की राशि हो, तो मरकरी यहाँ पे उच्च का हो गया, तो ये manglik dosh कैंसिल हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे सूर्य बैठ गया और ये 1 नंबर राशि आ गई, फिर से क्योंकि सूर्य उच्च का हो गया, manglik dosh कैंसिल हो गया। यानी कि अगर मंगल ऐसे ग्रह के साथ बैठेगा जो उच्च का होकर बैठा है, एक्सॉल्टेड होकर बैठा है, उस केस में भी manglik dosh इतना ज्यादा नेगेटिव प्रभाव आपको नहीं देता लाइफ में। आठवां रीजन, देखिए जब भी आपकी कुंडली में manglik dosh बन रहा होगा, for example Mangal first, fourth, seventh, eighth या 12th में बैठा हो और आपको ये डर लग रहा हो कि manglik dosh हमारी मैरिज के लिए नेगेटिव तो नहीं है, अगर आप अपने गुण मिलाएंगे, दोनों हस्बैंड वाइफ के गुण मिलाते हैं जो शादी से पहले, अगर 27 या उससे ज्यादा गुण मिल रहे हैं तो आप ये सोच लीजिए कि manglik dosh का आपको इतना नेगेटिव इफेक्ट नहीं होगा, आपको फिर भी शादी कर लेनी चाहिए। manglik dosh उस केस में इतना ज्यादा नेगेटिवली इफेक्ट नहीं करता जब इतने सारे गुण मिल जाते हैं हस्बैंड वाइफ के। तो इस वीडियो में हमने 8 रीजंस देखे कि कब कब आपको manglik dosh से डरने की ज्यादा जरूरत नहीं होती लाइफ में। आपको अगर वीडियो पसंद आई हो प्लीज इस वीडियो को लाइक करिए और ऐसे लोगों के साथ शेयर करिए जो अभी मैरिज का सोच रहे हैं या करेंगे फ्यूचर में। धन्यवाद।